तो दोस्तों H L, B E L और साथ में जो मिधानी ग्रुप है जो कि हमारे फ्यूचर के जो फाइटर जेट है जिसमें एम का जैसे फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट भी होंगे, तो इनके लिए ये तीनों कंपनियां मिलकर के कई क्रिटिकल कंपोनेंट्स को सप्लाई करने वाली है। तो इनकी साइड से एक Jet Engine को लेकर के बड़ी न्यूज़ सामने निकल करके आई है। तो आप सबको पता है कि भारत काफ़ी ज़्यादा लंबे समय से Jet Engine को बनाने के लिए कोशिश कर रहा है, लेकिन इसी सब के बीच में अब भारत की जो अप्रोच है वो आप सबको काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट दिखाई देगी, जिसमें सबसे पहले तो हम विदेशी जॉइंट वेंचर के तहत एक जो 110 किलोन्यूटन का इंजन है उसको भी डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पर हम खुद से अपना जो कावेरी इंजन है तो उसको भी उसके पूरे पोटेंशियल के ऊपर पहुंचाने के लिए जो प्रयास है वो कर रहे हैं। और इसके बाद हमारी कई जो प्राइवेट कंपनियां हैं तो वे भी हमारे Jet Engine प्रोग्राम में अब शामिल हो चुकी है। तो इसी सब के बीच में कुछ दिन पहले रशिया की साइड से भारत को ये ऑफर दिया गया था कि उनके जो पावरफुल इंजन्स है तो उनका इस्तेमाल भारत अपने जो सुपर सुखोई फाइटर जेट है उनमें कर सकता होगा। तो यहाँ पर मिधानी ग्रुप, हमारी BEL और साथ में HAL के द्वारा कुछ ऐसा अचीव किया गया है जो कि Jet Engine और साथ में रशिया से रिलेटेड है। तो इसके बारे में मैं आप सबको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आप अभी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो दोस्तों खबर कुछ ऐसी सामने निकल करके आई है कि भारत अपने जो S U thirty M K I fighter jet इस्तेमाल करता है, जिनमें हम रशियन ओरिजिन के A L thirty one engines का इस्तेमाल करते हैं। तो अगर आप इन इंजन्स की थ्रस्ट को देखते हैं तो वो आप सबको लगभग एक सौ सैंतीस किलो न्यूटन यानी कि 137 किलो न्यूटन के आसपास की देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर ये जो इंजन्स है तो इनको भारत खुद के देश में बनाता है और रशिया ने इन इंजन्स की काफ़ी सारी जो टेक्नोलॉजीज़ है वो भी भारत के साथ में शेयर की थी, लेकिन इनके जो आईपी राइट्स हैं वे भी अभी के लिए रशिया के पास है। लेकिन भारत यहाँ पर रशियन वेपन्स में काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी के साथ में जो चेंजेस है वो कर लेता है, जिसके कारण हमारी H L, B E L और साथ में जो मिधानी ग्रुप है तो इन्होंने कई ऐसे हाई वैल्यू और साथ में क्रिटिकल कंपोनेंट्स को तैयार कर लिया है, जिनका इस्तेमाल अब हम इस रशियन A L thirty one engine के अंदर कर सकते हैं, जिससे कि डेफिनेटली इसकी जो परफॉर्मेंस है तो उसमें भी इजाफा होगा। और अब इंडियन ओरिजिन के जो वेपन्स है, वेपन्स को लेकर के उनके जो क्रूशियल और साथ में क्रिटिकल पार्ट्स होते हैं तो कहीं ना कहीं अब ये स्टैंडर्ड्स में रशियन वेपन्स को मैच कर रहे हैं, जिससे कि यहाँ पर आप सब कह सकते हैं कि इस A L thirty one engine की जो सर्विस लाइफ है वो भी आप सबको काफ़ी ज़्यादा बेटर दिखाई देगी। इसी के साथ में यहाँ पर अगर आप भारत के अंदर Jet Engine डेवलपमेंट को देखते हैं तो फाइनली आप सबको ये देखने को मिलेगा कि भारत ने कई सारे ऐसे क्रिटिकल कंपोनेंट्स तैयार कर लिए हैं जो कि हम भविष्य में अपने जो खुद के Jet Engine हैं उनके अंदर लगा सकते होंगे। तो इसी सेगमेंट में H L, B E L और साथ में मिधानी ग्रुप ने इस इंजन के लिए जो हाई वैल्यू क्रूशियल कंपोनेंट्स यहाँ पर तैयार किए हैं तो इनके लिए अब ये वेट कर रहे हैं कि कब तक इनका फाइनल सर्टिफिकेशन होगा, क्योंकि जब तक इन कंपोनेंट्स को सर्टिफिकेशन नहीं मिलेगा तब तक इनका इस्तेमाल A L thirty one engine के अंदर नहीं किया जा सकेगा। लेकिन ये भी जो प्रोसेस है ये काफ़ी ज़्यादा छोटा होगा, जल्दी आप सबको देखने को मिलेगा कि फाइनली जो भारतीय कंपनियां हैं वे इस ए एल थर्टी वन इंजन के अंदर जो रशियन कंपोनेंट्स है उनको यहाँ पर रिप्लेस कर देंगे। और एच ई एल और इन तीनों कंपनियों ने मिलकर के ये जो कंपोनेंट्स तैयार किए हैं तो ये ऐसे कंपोनेंट्स हैं जिनको लगातार बदलने की आवश्यकता पड़ती है, जिसके कारण हमको कहीं ना कहीं बार-बार रशिया से यहाँ पर कांटेक्ट करना पड़ता था। लेकिन जैसे ही इनको भारत और साथ में रशिया से सर्टिफिकेशन मिल जाता है तो इसके बाद में इनका ये जो प्रोसेस है ये काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाएगा। तो भारत ने ये जो डेवलपमेंट की है तो इसका हमें लॉन्ग टर्म में क्या बेनिफिट होगा उसके बारे में भी मैं आप सबको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो सबसे पहले तो भारत ने खुद से भी ये प्रयास शुरू कर दिए हैं कि हम खुद का जो Jet Engine है उसको यहाँ पर रिवाइव कर ले। जैसे कि आप सबको पता है कि हम पहले से ही हमारा जो कावेरी इंजन है उसके ऊपर भी काम कर रहे हैं, जहाँ पर उसका जो ड्राई वेरिएंट है वो पहले से ही रशिया के अंदर है, जो कि 47 से लेकर के 52 किलोन्यूटन थ्रस्ट को जनरेट करता है। और इस इंजन से हम अपने जो घातक जैसे ड्रोन्स है उनको भी पावर सप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद हमारी जी टी आर ई ने इसी कावेरी इंजन का जो आफ्टर बर्नर सेक्शन है उसके ऊपर काम शुरू कर दिया। यहाँ तक कि भारत ने तो इस इंजन को लगभग 73 किलोन्यूटन के आसपास का ये सर्टिफिकेशन भी दे दिया है कि इतनी थ्रस्ट तक हम इस इंजन का जो इस्तेमाल है वो यहाँ पर कर सकते हैं। और भविष्य में इसी इंजन का जो इस्तेमाल है वो एच ई एल के कुछ जो एयरक्राफ्ट है वहाँ पर आप सबको होता हुआ दिखाई दे सकता है, क्योंकि एच ई एल कई तरह के ट्रेनर जेट के ऊपर काम कर रही है जहाँ पर हमें इस क्लास के जो इंजन है इनकी आवश्यकता पड़ सकती है। और साथ ही साथ हम भविष्य में जो 110 से लेकर के 125 किलोन्यूटन का इंजन डेवलप करेंगे तो वहाँ पर भारत कई सारे अपने खुद के जो कंपोनेंट्स हैं उनको भी लगा सकता होगा, जिनको हमने आज की प्रेजेंट तारीख में मास्टर कर लिया है। तो अब लॉन्ग टर्म में इस इंजन का इस्तेमाल हम S U thirty M K I के अंदर कैसे कर सकते होंगे? तो सबसे पहले तो अगर आज की तारीख में आप S U thirty M K I fighter jet को देखते हैं तो ये एक ऐसा फाइटर जेट है जो कि भारतीय वायुसेना का एक फ्रंट लाइन फाइटर जेट है और ये भारतीय वायुसेना की बैकबोन है, क्योंकि इसका इस्तेमाल हम काफ़ी ज़्यादा बड़े नंबर के अंदर करते हैं और आने वाले समय में भी हम काफ़ी ज़्यादा लंबे समय तक इस फाइटर जेट को इस्तेमाल करने वाले हैं। माना जाता है कि लगभग 2040 से लेकर के 2045 तक ये भारतीय वायुसेना के बेड़े में एक्टिव रहेगा। तो उस समय के जो स्टैंडर्ड्स होंगे तो उनको मैच करने के लिए यहाँ पर इसे हम अपग्रेड करेंगे, जिसे सुपर सुखोई अपग्रेड कहा जाता है। जहाँ पर सबसे पहले तो इसमें अगर हमको रशियन ए एल फोर्टी वन इंजन नहीं लगाना है तो ये जो ए एल थर्टी वन इंजन है ये काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट के साथ में लग सकता होगा, जो कि आप सब कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं कुछ मामलों में रशियन ए एल फोर्टी वन इंजन को मैच करेगा। और इसके बाद भारत के पास ये भी ऑफर पेंडिंग पड़ा है कि हम रशिया के जो ए एल फोर्टी वन इंजन्स हैं उनका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि लगभग 176 किलोन्यूटन थ्रस्ट को जनरेट करते हैं, जहां पर रशिया इन इंजन्स की कुछ जो टेक्नोलॉजीज है वो भी भारत को प्रोवाइड करा सकता है, क्योंकि भारत को काफ़ी ज़्यादा बड़े नंबर के अंदर इन इंजन्स की जो आवश्यकता है वो यहाँ पर पड़ेगी। इसके बाद में यहाँ पर रशिया ने यह भी ऑफर किया है कि Su-57 की कई जो टेक्नोलॉजीज है, जैसे कि उसके सेंसर्स, रडार्स और साथ में इलेक्ट्रॉनिक्स, तो उनकी जो टेक्नोलॉजी और साथ में कई जो क्रिटिकल पार्ट्स है जिनका इस्तेमाल हम S U thirty M K I fighter jet के अंदर कर सकते हैं, तो वो भी रशिया प्रोवाइड कराने के लिए यहाँ पर तैयार है। बाकी तो अगर आप सुपर सुखोई प्रोग्राम के अंतर्गत S U thirty M K I के अंदर आने वाले मेजर चेंजेस की बात करते हैं, तो इसमें जैसा कि मैंने आप सबको बताया कि इंजन्स के अंदर जो चेंजेस है वे हो सकते हैं। अगर चेंजेस नहीं होते हैं तो भारत अपना खुद का ज़्यादा रिलायबल जो ए एल थर्टी वन इंजन है उसका इस्तेमाल करेगा। इसके बाद इसके अंदर हमारा खुद का जो स्वदेशी उत्तम ए ई एस आर रडार है वो भी लगेगा, जिसके अंदर आप सबको ग्यारह सौ से लेकर के बारह सौ की संख्या में जो टी आर मॉड्यूल्स हैं वे यहाँ पर दिखाई देंगे। बाकी अगर आप इसके वेपन पैकेज की बात करते हैं तो वहाँ पर भी आप सबको हमारी जो खुद की अस्त्रा एम के टू मिसाइल है वो देखने को मिलेगी। इसी के साथ में solid fuel ducted ramjet engine वाली जो अस्त्रा एम के थ्री मिसाइल है, जिसे आप सब देसी मीटियोर भी कह सकते हैं, वो भी देखने को मिलेगी। नेक्स्ट जनरेशन की जो एंटी रेडिएशन मिसाइलें हैं वे भी देखने को मिलेगी, जिसमें आप सबको रुद्रम वन, टू और साथ में थ्री कैटेगरी की जो मिसाइलें हैं वे देखने को मिल सकती है। बाकी ये जो एंटी रेडिएशन मिसाइलें होंगी तो ये ऑलमोस्ट हाइपरसोनिक या फिर नियर हाइपरसोनिक मिसाइल्स होगी, जिससे कि दुश्मन के जो एयर डिफेंस सिस्टम है उनको डिस्ट्रॉय किया जा सकता होगा। साथ ही साथ यहाँ पर ब्रह्मोस मिसाइल के जो अलग अलग वेरिएंट्स हैं वो भी आप सबको दिखाई देंगे, जिसमें एक जो बड़ा बदलाव है वो आप सबको ब्रह्मोस एनजी के तौर पर दिखाई देगा, जो कि एक नियर हाइपरसोनिक मिसाइल होगी। इसकी कैपेबिलिटीज़ ब्रह्मोस मिसाइल के बराबर होगी, लेकिन इसका जो वेट है वो ब्रह्मोस मिसाइल से आधा होगा। इसी के साथ में यहाँ पर आप सबको ब्रह्मोस टू के रूप में जो हाइपरसोनिक वेपन्स हैं वे भी हमारे सुपर सुखोई फाइटर जेट के अंदर देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों ओवरऑल इस पूरी डेवलपमेंट के ऊपर, इस पूरी इन्फॉर्मेशन के ऊपर अब आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही साथ आप जाकर के मेरे सेकंड चैनल को भी वॉच कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।